धातु और अधातु में क्या अंतर है, धातु और अधातु किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा लिखिए क्या है, यह सब आपसे पूछ दिया जाए तो बिंदास रहिए। इस वीडियो में जो कुछ भी बताया हूँ आसानी से लिखकर आ जाइएगा, नंबर आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। धातु मेटल, यह मजबूत होते हैं। मतलब ये कि एक लोहा है और एक लकड़ी है, तो लोहा और लकड़ी में मजबूत कौन होगा? लोहा होगा। तो लोहा क्या है? धातु। ठीक है, तो धातु जो होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं? मजबूत होते हैं, कठोर होते हैं। ठीक है, यह चमकता हुआ दिखता है, यूं कहिए तो यह चमकता है। थाली क्या है? थाली में जो है प्रकाश अगर डालेंगे तो थाली क्या है? चमकेगा। सोना क्या है? चमकेगा। लेकिन लकड़ी कभी चमकता है? नहीं चमकता है। यह पीटने पर फैलता है। लोहा को अगर हम पीटेंगे तो वो आसानी से फैलता है, लेकिन अगर लकड़ी को हम पीटेंगे तो फैलेगा नहीं फैलेगा, टूट जाएगा। कोयला को पीटेंगे तो क्या होगा? टूट जाएगा, फैलेगा नहीं। इसकी तार बनाई जा सकती है। तांबा, चांदी, कॉपर, ये सब का तार बनाया जा सकता है, लेकिन लकड़ी, कोयला, ये सब का तार नहीं बनाया जा सकता है। इसे पीटने पर आवाज़ निकलती है। घंटी को अगर हम पीटते हैं तो उसमें से आवाज़ निकलती है, लेकिन हम लकड़ी, कोयला, ईंट, पत्थर को अगर पीटेंगे पीटेंगे तो आवाज़ निकलेगा पर कम निकलेगा। ठीक है, तो धातु में क्या है? आवाज़ बहुत निकलता है। इसमें उष्मा एक तरफ से दूसरी तरफ पार करती है। जो तवा होता है लोहा का, उसमें एक तरफ गर्म करते हैं तो दूसरी तरफ भी गर्म हो जाती है। ठीक है, और इसमें विद्युत आसानी से पार हो जाती है, यानी लाइन जो है आसानी से पार हो जाती है। अगर लोहे की कील में अगर लाइन को हम पार करेंगे तो आसानी से पार हो जाएगी, लेकिन वही अगर हम लकड़ी में पार करेंगे तो लाइन आसानी से पार नहीं होगी। ठीक है, उदाहरण में धातु के समझिए, लोहा, चांदी, सोना, कॉपर, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम आदि। धातु आप समझ गए, तो अधातु बस इसका उल्टा है। अधातु नॉन मेटल, यह कठोर नहीं होते हैं, यह चमकता नहीं है, यह पीटने पर फैलता नहीं है बल्कि टूट जाता है। इसकी तार नहीं बनाई जा सकती है। इसे पीटने पर आवाज़ उत्पन्न नहीं होती है। इसमें ऊष्मा एक तरफ से दूसरी तरफ पार नहीं, नहीं होती है।
इसमें विद्युत पार नहीं होती है। उदाहरण में समझिए लकड़ी, कोयला, ईंट, पत्थर, सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस। ठीक है, अगर आपको अंतर लिखने को बोला जाए धातु और अधातु में, तो अधातु तरफ आप ये लिख दीजिएगा और धातु तरफ ये लिख दीजिएगा, आसानी से नंबर मिल जाएगी। अगर आपको परिभाषा लिखने को बोला जाए तो आप ये लिख दीजिएगा। धातु में ऐसे लिख दीजिएगा कि कुछ पदार्थ कठोर, चमकीले, आघातवर्धे, तन्य, ध्वनिक और ऊष्मा तथा विद्युत के सुचालक होते हैं। पदार्थ जिनमें सामान्य, सामान्यतः ये गुण होते हैं धातु कहलाते हैं। उदाहरण में iron, copper, aluminium, calcium, magnesium आदि। अधातु की परिभाषा इस तरह लिख दीजिएगा, कुछ पदार्थ कठोर, चमकीले, आघातवर्धे, तन्य, ध्वनिक नहीं होते हैं और ऊष्मा तथा विद्युत के कुचालक होते हैं, अधातु कहलाते हैं। उदाहरण में लकड़ी, ईंट, पत्थर, बालू, सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस आदि। मुझे आशा है कि इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।